तुम्हे बुलाया तुम्हें लुखे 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 बुलाया तुम्हें लुख अगर इस माने तुम सब को अपने जड़ों में बुलाया है तो मैं तुम सब के प्रति इस मान से कहुआ है महरानी है राजरानी अगर तुमने इन भक्तों को अपने जड़ों में बुलाया है तो इन सब की पहचान करो इन सब की पहचान करो यहां कौन है राजा, कौन भिकारी एक बरावर तेरे सारे पुझारी और तुने सब को दर्शन देखे, तुने सब को दर्शन देखे, अपने गले लगाया जिरा वालिये तुने मुझे बुलाया, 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 तुने मुझे मारा बालिये मदरा बालिये तुने मुझे बोलाया मेरा बालिये मेरा या ने आया तेरा बालिये हो तुने बेश्टों देवी के मल दिर में लो घुम्राते बाते हैं जो रोते रोते आते हैं वो हसते हसते जाते रोते रोते आते हैं एक भक्त ने मां के दर्वार का ये नजारा देखा कि मां तेरे दर्वार में जो रोता हुआता है और जब यहां से जाता है तो हकता हुआ जाता है उसने प्रदिक्या की तेरे दर्वार की हमने अजब चलबा करी देखी तुझे देते नहीं देखा मगर जोली भरी देखी मैं भी माग के देखू जिसने चुमा का सो पाया है जलू चलो बुलाबा आया है माता ने बुला आया है भले ही अपनी तालियों को बंद कर ले मैंने माताओं से कहता कि तुम्हें अपनी मा के मनता साक्छा सामने घड़ी नजर आएगी कैसे आएगी बहले ही तालियों को बंद कर ले लेकिन धिहान मेरी दरब होना चाहिए इस बहेंट को प्रमादनी है स्री नरेंद्र चंचल जी ने अपने मुखार बिंजिक आया था लेकिन इस बहेंट में जो अंतिम बंद है इसमें एक रहे शिच्छता हुआ है वो आप ध्यान से सुनीगा कि मैं भी तो एक माँ हूँ माता ये माही मा को पहचाने बेते का दुख क्या होता है और कोई ये क्या जाने मातर इतनी बाद को किष्णे कहा ये ध्यान से सुनीगा जंगल में एक सिकारी का एक दिन हुआ गुजर एक सेरनी के बच्चे पर उसकी पड़ी नजर एक सिकारी शिकार खेलने के लिए बन में गया सुबैसे साम हो गई लेकिन उसे कोई शिकार नहीं मिला जब शिकार नहीं मिला तो साम के वक्त उदास होकर के अपने घर के लिए जाने लगा रास्ते में उसने क्या देखा एक शेरनी के बच्चे पर उसकी पड़ी नजर तो बच्चे को शिकारी ने और फोरन उठा लिया हरस्ता हुआ वहां से अपने घर को चल दिया जिस समय शेरनी के बच्चे को शिकारी ने उठाया उस समय शेरनी मौजूद नहीं थी और जब अपनी गुफा पर लोट कर जब आई शेरनी पच्चा वहां न पाया तो घवरा आई शेरनी जब शेरनी को शेरनी का बच्चा नहीं मिला तो बैसे भी कह देते हैं जिस नेन करी कुर की सेवा वो ग्यान लडाई क्या जाने जिसने बोला हो जूट सदा वो यार सचाई क्या जाने जिसकी ना फटी अर बिवाई हो अरे वो पीर पराई क्या जाने मा की ममता का प्यार भला एक बाँज बिचारी क्या जाने जब शेर्णी को शेर्णी का बच्चा नहीं मिला तो उसने सोचा इस शेर में मा का पवित्र जाकरन हो रहा है और जहां पर मा का नाम लिया जाता है वहां पर मा किशी ना किशी रूप में अब शेहीं दिराजमान होती है तो मैं भी अपनी अर्दास मा भवोती से क्यों करूँ जिसे कि मुझे मेरा बच्चा मिल जाए तो मुश्किल में याद आ गई मैया की उसो घड़ी किलकार की तहार की दर्वार चल पड़ी जब शहर में दाखिल हुई तो लोग दर गए जब शहर में दाखिल हुई तो लोग दर गए अरे लाखों ही नौजवानों के जहरे उतर गए लाखों ही नौजवानों के जहरे उतर गए लेकिन ना सेरनी ने देखा उठा कर किसी को सर खर्याद की नी जाकर मैया के द्वार पर खर्याद क्या की कि मा जंगल की में हूँ सेर डी तेरा सबारी शेर बिगडी मेरी बनाने में मैया करो न दे तो ये मा वो है तया की देवी है ये तया का दान देती है अरे कौन भक्त कैसा है मा पहचान लेती है जब शेरनी की दर्द भरी तास ता सुनी तपने में उस सिकारी से मैया ने जा कही कि नादान शिकारी तू उस लोग को तोड़ दे अरे वो शेरनी का बच्चा यहां लाके छोड़ दे वो शेरनी का बच्चा यहां लाके छोड़ दे तो सुन करके हो हम मैया का वो थर थर आ गया बच्चे को साथ लेकर दर्वार आ गया बच्चे को देख करके मुझे काती है सेरनी और भूलीन अपने मन में समाती है सेरनी बच्चे को साथ लेकर और जब जाती है सेरनी तो अपनी जुआ से गीत ये गाती है सेरे कि मैं भी तो एक माहो माता और माई मा को पहचाने बेटे का दुख क्या होता है और कोई ये क्या जाने उसका घूड में देखू कैसे जिसको दूद पिला रा है अब तो चलो बिल्कुल जी देहाँज अरु चलो बुलामा आया है माता ने बुलाया है प्रेनियं प्रेत से बोलो एमात करे לצो आधे प्रेमियो प्रेम से बोलो जेवादादी जेवादादी प्रेमाता के बोलो जेवादादादादी जेवादादी आया है बाता आते बुलाया है साथे दर्वार की देखी